नमस्कार, मैं हूँ प्रभाकर मणि तिवारी। आप देख रहे हैं मेरा ये खास कार्यक्रम पॉलिटिक्स विद प्रभाकर। सबसे पहले तो मैं माफ़ी चाहूँगा कि स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों की वजह से मैं करीब दो सप्ताह तक अपना कार्यक्रम नियमित रूप से पेश नहीं कर सका, रिकॉर्ड नहीं कर सका। दरअसल कोई गंभीर समस्या नहीं थी, मसूड़ों और दांतों की कुछ तकलीफ थी, छोटा मोटा ऑपरेशन कराना पड़ा था, इसी वजह से बोलने खाने पीने में तकलीफ थी, तो मैं ज़्यादा बात नहीं कर पा रहा था। लेकिन आपकी दुआओं से, आपके आशीर्वाद से अब सब कुछ ठीक है और कोशिश रहेगी कि अब नियमित रूप से अपना कार्यक्रम तैयार करता रहूं। तो चलिए, कोरोना बढ़ रहा है, सावधान रहें आप लोग, जहां भी हैं सुरक्षित रहें, तमाम प्रोटोकॉल का पालन करें। और आज मैं चर्चा करूंगा कोरोना से संबंधित ही गंगा सागर मेले की। आप जानते हैं पश्चिम बंगाल में कोलकाता से सटे दक्षिण 24-परगना जिले में सागर द्वीप पर हर साल मकर संक्रांति के मौके पर गंगासागर मेला लगता है, जिसमें देश विदेश से लाखों सैलानी पहुंचते हैं, श्रद्धालु पहुंचते हैं। ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए इस बार मेले पर संशय था। कलकत्ता हाई कोर्ट में एक जनहित याचिका भी दायर की गई थी, जिसमें मेले पर रोक लगाने की मांग की गई थी, लेकिन राज्य सरकार ने अपने हलफनामे में तमाम व्यवस्थाएं करने का भरोसा दिया था अदालत को। उसके बाद अदालत ने कुछ शर्तों के साथ इस मेले के आयोजन की अनुमति दे दी है। मेला शुरू हो गया है, लेकिन स्वास्थ्य विशेषज्ञों ने इसके हरिद्वार कुंभ की तरह कोरोना का सुपर स्प्रेडर बनने का अंदेशा जताया है। आज चर्चा करूंगा इसी पर। जंचे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, मित्रों और परिजनों के साथ शेयर करें और घंटी का निशान भी दबा दें। तो मैं चर्चा कर रहा था गंगा सागर मेले की। राज्य सरकार राज्य में काफ़ी तेज़ी से संक्रमण बढ़ रहा है और सरकार ने बीते सोमवार से ही 15 जनवरी तक कई तरह की पाबंदियों का ऐलान किया है। खासकर राजधानी कोलकाता और उससे सटे उत्तर और दक्षिण 24-परगना में हालत काफ़ी गंभीर है। वहाँ रोजाना हजारों नए मामले आ रहे हैं और बंगाल में बीस हज़ार से ज़्यादा मामले आ चुके हैं, जो ताज़ा रिपोर्ट है सरकार की। राज्य सरकार के मुताबिक 16 जनवरी तक चलने वाले इस मेले में 5 लाख से ज़्यादा तीर्थयात्रियों के पहुंचने की उम्मीद है। इसी द्वीप पर गंगा नदी बंगाल की खाड़ी में मिलती है। कहा जाता है कि सारे तीर्थ बार बार, गंगा सागर एक बार। हर साल देश विदेश से लाखों लोग मेले में पहुंचते हैं और संगम में डुबकी लगाने के बाद वहां बने कपिल मुनि के मंदिर में दर्शन करते हैं।
बंगाल में बढ़ते संक्रमण को ध्यान में रखते हुए एक चिकित्सक और कुछ अन्य संगठनों ने कलकत्ता हाईकोर्ट में एक जनहित याचिका दायर की थी, जिसमें मेला रद्द करने की मांग की गई थी। इस पर सुनवाई के दौरान राज्य सरकार ने जो हलफनामा पेश किया था, उसमें उसने कहा था कि कोरोना प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन करते हुए ही मेले का आयोजन किया जाएगा और तमाम तैयारियाँ पूरी हो चुकी है, इसलिए सरकार आखिरी मौके पर मेला रद्द करने के पक्ष में नहीं है। दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद अदालत ने शुक्रवार को मेले के आयोजन की सशर्त अनुमति दे दी। अदालत ने मेला परिसर को 24 घंटे के भीतर नोटिफाइड एरिया घोषित करने का निर्देश दिया था। साथ ही मेले की निगरानी के लिए एक तीन सदस्यीय समिति बनाई गई है। मुख्य न्यायाधीश प्रकाश श्रीवास्तव और न्यायमूर्ति डी के के डी भूटिया की खंडपीठ ने गृह सचिव को निर्देश दिया कि मेला के दौरान 16 जनवरी तक सरकार की ओर से घोषित तमाम पाबंदियों का सख्ती से पालन सुनिश्चित करना होगा। तीन सदस्यीय समिति निगरानी करेगी कि इन पाबंदियों का पालन हो रहा है या नहीं। इसमें किसी कोताही या लापरवाही की स्थिति में समिति को मेला बंद करने की सिफारिश करने का भी अधिकार है। सरकार को रोजाना विज्ञापन के जरिए लोगों को मेले में पहुँचने से होने वाले खतरों से आगाह भी करना होगा। सरकार पहले ही किसी धार्मिक समारोह में एक साथ 50 से ज़्यादा लोगों के नहीं जुटने की पाबंदी लागू कर चुकी है, लेकिन हाई कोर्ट की इस अनुमति के बावजूद स्वास्थ्य विशेषज्ञों और राजनीतिक दलों ने मेले के आयोजन से संक्रमण तेजी से बढ़ने का अंदेशा जताया है। उनका कहना है कि बीते साल हरिद्वार में आयोजित कुंभ की तरह अब की यह मेला भी कोरोना का सुपर स्प्रेडर शामिल साबित हो सकता है। वेस्ट बंगाल डॉक्टर्स फोरम के सचिव डॉक्टर कौशिक चाकी का कहना है कि यह वोट बैंक की राजनीति है। एक ओर सरकार सोशल डिस्टेंसिंग पर जोर दे रही है और दूसरी ओर मेले में पाँच लाख लोगों के पहुँचने की बात कह रही है। उनका कहना था कि हम बीते साल कुंभ मेले के बाद पैदा हुई स्थिति को देख चुके हैं, ऐसे में कहीं यह मेला भी सुपर स्प्रेडर साबित न हो। स्वास्थ्य विशेषज्ञ डॉक्टर अरिंदम विश्वास कहते हैं, संक्रमण की मौजूदा परिस्थिति को ध्यान में रखते हुए इस साल गंगासागर मेले का आयोजन नहीं करना चाहिए था। मेले से संक्रमण कई गुना तेजी से बढ़ने का अंदेशा है। एक अन्य विशेषज्ञ डॉक्टर कुणाल सरकार भी वोट बैंक से जोड़ते हुए इसे धर्म और राजनीति के घालमेल का नमूना बताते हैं। राज्य सरकार ने हालाँकि मेले में संक्रमण से सुरक्षा की व्यवस्था पूरी तरह चुस्त दुरुस्त होने का दावा किया है। उनका कहना है उसका कि कोरोना प्रोटोकॉल का कड़ाई से पालन किया जा रहा है। आयोजन से जुड़े अधिकारी बताते हैं कि मेले में कोरोना की जाँच का इंतजाम है। वैक्सीन की दोनों डोज लिए बिना कोई भी मेला परिसर में नहीं पहुँच सकता।
वहां पचपन बिस्तरों वाला एक अस्थायी अस्पताल भी बनाया गया है, जिसमें सीसीयू और आईसीयू के पाँच पाँच बेड हैं। मेले में समुचित तादाद में डॉक्टर और स्वास्थ्यकर्मी भी तैनात हैं, लेकिन डॉक्टर्स फोरम के सचिव कौशिक सवाल करते हैं कि इतनी छोटी जगह में पाँच लाख लोगों के जुटने की स्थिति में सोशल डिस्टेंसिंग आखिर कैसे संभव है। विपक्षी राजनीतिक दलों बीजेपी और सीपीएम ने भी मेले के आयोजन पर चिंता जताई है। प्रदेश बीजेपी बीजेपी अध्यक्ष सुकांत मजुमदार कहते हैं कि हम अदालत के फैसले का पालन करेंगे, लेकिन मेला परिसर में पाँच लाख लोगों को मौजूदा हालात में जीवाणु मुक्त रखना संभव नहीं है। पूर्व प्रदेश अध्यक्ष बीजेपी के दिलीप घोष, उनका सवाल है कि अगर इस साल गंगासागर मेला नहीं होता तो क्या बिगड़ जाता, लोगों की सुरक्षा ज़्यादा जरूरी है। सीपीएम नेता रविंद्र देव कहते हैं मेले के बाद कोरोना संक्रमण और गंभीर होने का अंदेशा है, लेकिन तृणमूल कांग्रेस ने बीजेपी नेताओं पर यह कहते हुए जवाबी हमला किया है कि बीते साल कुंभ के दौरान उन्होंने चुप्पी क्यों साध रखी थी। पश्चिम बंगाल में जैसा कि मैंने आपको बताया संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। शनिवार शाम को स्वास्थ्य विभाग की ओर से जो बुलेटिन जारी हुआ उसमें कहा गया बीते 24 घंटों में 19,000 नए मामले सामने आए और 19 लोगों की मौत हुई। अकेले राजधानी कोलकाता में 7,000 से ज़्यादा नए मरीज मिले हैं और राज्य के दूसरे जिलों में भी संक्रमण लगातार बढ़ रहा है। लेकिन क्या मेले में पहुंचने वालों को संक्रमण का डर नहीं लग रहा? उत्तर प्रदेश के बस्ती से सपरिवार मेले में आने वाले एक श्रद्धालु अरविंद कुमार कहते हैं कि डर कैसा, हमने वैक्सीन ले ली है, अब यह कोरोना का ओमिक्रॉन वेरिएंट इतना खतरनाक नहीं है, हम पुण्य का काम करने आए हैं, इसलिए कोरोना से डर नहीं लगता। बिहार के सहरसा से आने वाले गौरी शंकर पांडे भी यही बात कहते हैं। स्वास्थ्य विशेषज्ञों का कहना है कि यह मेला 16 जनवरी तक चलेगा और उसका नतीजा कम से कम एक सप्ताह बाद सामने आने का अंदेशा है। एक सरकारी डॉक्टर नाम नहीं छापने की शर्त पर बताते हैं कि कहीं कुंभ की तरह यह मेला भी सुपर स्प्रेडर बन गया तो राज्य में स्वास्थ्य का आधारभूत ढांचा ढहने का अंदेशा है। पहले ही एक हज़ार से ज़्यादा डॉक्टर और स्वास्थ्यकर्मी संक्रमित हो चुके हैं। चलिए, यह तो रही मेले की बात। मेले के बाद क्या होता है यह मैं आपको नियमित अपडेट देता रहूँगा। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।